हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सराफत, आप देख रहे हैं Uno Gulf यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं आप अपने Stc Pay में मिनटों में पैसा ऐड कर सकते हैं, चाहे सऊदी अरब का किसी भी बैंक अकाउंट में आपका खाता हो, चाहे आपका कार्ड मास्टर हो, चाहे वीज़ा हो, चाहे नॉर्मल मादा कार्ड क्यों ना हो, कोई भी कार्ड हो, आप मिनटों में पैसा ऐड कर सकते हैं Stc Pay में। तो चले चलते हैं, सीखते हैं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है दोस्तों, आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लें। चले चलते हैं, सीखते। हेलो दोस्तों, अब हम आ गए मोबाइल स्क्रीन की तरफ। तो सबसे पहले हम Stc Pay को ओपन कर लेंगे। ओपन करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले यहाँ आप देख रहे हैं मेरे Stc Pay में दस रियाल है करंट बैलेंस, ठीक है। अभी हमको पैसा ऐड करना है, तो यहाँ आप देख रहे हैं Add Money, उस पर क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ है बहुत सारे ऑप्शन है जिससे आप पैसा ऐड कर सकते हैं आप अपने Stc Pay में। तो आज हम दो तरीके बताएंगे जिससे आप Stc Pay में पैसा ऐड कर सकते हैं। पहला तरीका हम बताएंगे, अगर आपके पास वीज़ा कार्ड है एटीएम तो, अगर आपके पास सेकेंड मास्टर एटीएम कार्ड है तो, और तीसरा हम बताएंगे अगर आपके पास वीज़ा मास्टर कार्ड नहीं है, नॉर्मल मादा कार्ड है, तो उससे भी हम Stc Pay में पैसा ऐड करना सीखेंगे। तो पहला अभी हम सिखा रहे हैं वीज़ा कार्ड है या मास्टर कार्ड है। तो अभी हमारे पास मास्टर कार्ड है, तो हम यहाँ आप देख रहे हैं डेबिट और क्रेडिट कार्ड, उस पर हम क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो पहला आप यहाँ देख रहे हैं नीचे लिखा है चेंज, उस पर हम क्लिक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ आप नीचे देख रहे हैं प्लस का आइकन और लिखा है ऐड डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड, उस पर हम क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो सबसे पहले पे आप देख रहे हैं कह रहा है नेम, तो आपके एटीएम कार्ड पे जो नाम लिखा है वो सेम नाम हम यहाँ पे लिख लेंगे। जैसे मेरा एटीएम है तो मेरे कार्ड पे नाम लिखा है, ऐसे जैसे सेम हम लिख लेंगे यहाँ पे। नाम लिखने के बाद आप दूसरे नंबर पे देख रहे हैं कार्ड नंबर, तो आपके कार्ड नंबर पे जो नंबर है अंक सोलह अंक का, वो यहाँ पे लिख लेंगे। जैसे मेरा कार्ड आप देख रहे हैं सेम इसी तरह का आपके पास कार्ड होगा, वो नंबर यहाँ पे। अभी मेरा एनसीबी अकाउंट का कार्ड है, एसएनबी अकाउंट का कार्ड है, आपका जो भी अकाउंट का कार्ड हो यहाँ पे आप कार्ड नंबर लिख लें। कार्ड नंबर लिखने के बाद आप नीचे देख रहे हैं एक्सपायरी डेट, तो आपका एटीएम कार्ड कब एक्सपायर होने वाला है आप यहाँ पे वो एक्सपायरी डेट लिख लेंगे। जैसे मेरे कार्ड पे आप देख रहे हैं नीचे कार्ड के नंबर के नीचे लिखा है एक्सपायरी डेट, तो सेम एक्सपायरी डेट आप यहाँ पे लिख लेंगे आप अपना एटीएम कार्ड का। उसके बाद ये आप कार्ड एक्सपायरी डेट लिखने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं सीबी नंबर, तो आपके कार्ड के बैक में देखें तीन डिजिट थ्री अंक का नंबर होगा सीबी नंबर, वो नंबर टैप कर ले सिंपली यहाँ पे।
कार्ड का नंबर, सीबी नंबर डालते ही उसके बाद यहाँ चौथे नंबर पे आप देख रहे हैं लेबल। तो लेबल का मतलब कह रहा है कि आपका कार्ड कौन सा है, जैसे मास्टर कार्ड है या वीज़ा कार्ड। तो मेरे पास अभी आप कार्ड देख रहे हैं, मेरे पास अभी है मास्टर कार्ड, तो हम यहाँ पर सिंपली मास्टर लिख देंगे। उसके बाद यहाँ आप देख रहे हैं नीचे ऐड कार्ड, उस पर हम क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आप देख रहे हैं यहाँ लिखा है to confirm your credit card one riyal transaction will be the checked, you will be direct three D secure your bank, one riyal will be the refund. अगर आप ये कार्ड अभी ऐड करेंगे ना तो ऑटोमेटिक कार्ड से एक रियाल कट के आपके Stc Pay में जमा हो जाएगा। तो ये देखें आप नीचे देख रहे हैं अप्रूवल, अप्रूव, उस पर हम क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख रहे हो ओके ओके कर दें। उसके उस पर क्लिक करने के बाद देख रहे हैं यहाँ आपके बैंक में जो भी नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी आएगा। सिंपली वो ओटीपी यहाँ पे आप डाल दें। ओटीपी डालने के बाद यहाँ आप देख रहे हैं सबमिट, सबमिट पे क्लिक कर लेंगे। सबमिट पे क्लिक कर क्लिक करने के बाद आप देख रहे हैं ऑटोमेटिक हो चुका है ऐड। देख रहे हैं thank you your card has been the added your wallet account successfully. तो कार्ड आपका ऐड हो गया सिंपली। उसके बाद यहाँ पे आप डन कर दें, आपके मोबाइल पे मैसेज भी आ जाएगा, आप डन कर दें। डन करने के बाद आप देख रहे हैं जैसे हमने ये नीचे कार्ड ऐड किए हैं अभी आपके सामने, तो ये कार्ड हो गया, ठीक है। उसके बाद सिंपली बैक चले जाए, बैक चले जाए, तो आप देख रहे हैं सबसे मेरे अकाउंट में पहले दस रियाल था, अब ये ग्यारह रियाल हो गया। तो ऑटोमेटिक एक रियाल वो प्लस हो जाएगा। अब हमको पैसा ऐड करना है ज़्यादा, तो आप यहाँ देख रहे हैं Add Money, उस पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ डेबिट और क्रेडिट कार्ड देख रहे हो, उस पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ आप चेंज देख रहे हैं, चेंज पे चले जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका जो अभी कार्ड ऐड किए है यहाँ पे शो करने लगा है। जैसे मेरा ये देख रहे हैं आप शो कर रहा है कार्ड, तो हम उस कार्ड पे क्लिक कर लेंगे पैसा ऐड करने के लिए। जैसे यहाँ आप देख रहे हैं नाम लिखा हुआ मेरा शराफत, उस पर हम क्लिक कर लेंगे। उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आप कितना पैसा ऐड करना चाहते हैं, तो यहाँ पे देख रहे हैं इंटर अमाउंट, वहाँ पे हम पैसा लिख लेंगे। जैसे अभी हम चालीस रियाल ऐड करके आपको दिखाते हैं, चालीस रियाल लिख लिए। उसके बाद यहाँ आप देख रहे हैं कंटिन्यू, कंटिन्यू कर देंगे। कंटिन्यू करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपका कार्ड नंबर आ जाएगा, यहाँ पे पैसा आ जाएगा। तो फिर से आप चेक कर सकते हैं, फिर से आप यहाँ कंफर्म कर दें। कंफर्म करते ही आपके स्क्रीन पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, ठीक है। तो सिंपली आपके फ़ोन पे जो बैंक में नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पे हम डाल देंगे।
और डालने के बाद सबमिट कर देंगे। सबमिट करते ही आपका पैसा ऐड हो जाएगा। सिंपली आप देख रहे हैं money has been added to your account, चालीस रियाल देख रहे हैं। तो आप डन कर दें। सिंपली आप यहाँ पे देख सकते हैं इंटरफेस करेंट बैलेंस 51 रियाल, पहले ग्यारह रुपया था, अभी हम चालीस रुपये ऐड किए हैं। तो इस तरह से आप पैसा ऐड कर सकते हैं। अब दूसरा मेथड आपको हम बताते हैं ऐड करने का, जो जिन भाई के पास अगर वीज़ा कार्ड मास्टर कार्ड नहीं है उनके लिए। तो फिर सिंपली आप यहाँ पे देख रहे हैं ऐड मनी, उस पर क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ देख रहे हैं सद सद्दाद इंस्टेंट पेमेंट, उस पर हम क्लिक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ आप देख रहे हैं आपके पास सद्दात नंबर है, ये सद्दात नंबर, उसको हम कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद सिंपली आपके जो भी बैंक अकाउंट में खाता है उसका इंटरनेट बैंकिंग आप यूज़ करते हैं उस पर चले जाएंगे। जैसे मेरे पास अभी एस एन बी का अकाउंट है तो हम उस पर चले जाएंगे। लॉगिन करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके पास आएगा, ठीक है। तो यहाँ आप देख रहे हैं अभी हमें Stc Pay में पैसा ऐड करना, तो यहाँ आप देख रहे हैं सद्दात, उस पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ आप पहले नंबर पे देख रहे हैं सद्दात पेमेंट, उस पर क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख रहे हैं ऐड अ न्यू बिल, उस पर हम क्लिक कर लेंगे। आप देख रहे हैं रेड लाइन, उसके बीच में लिखा है ना ऐड अ न्यू बिल, उस पर हम क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ देख रहे हैं प्लीज दूसरे नंबर पे please select a biller company, उस पर हम क्लिक कर लेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पहले नंबर पे देख रहे हैं सर्च, सर्च पे क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे हमें लिख देना है S T C S T C Pay. आप नीचे देख रहे हैं जैसे हम एस टी सी लिखे हैं, यहाँ नीचे देख रहे हैं Stc Pay दो सौ सात Stc Pay, उस पर हम क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद जो अभी सद्दात नंबर आपने कॉपी किया था आप अपना, वो यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। आप चाहे तो दोबारा चेक कर सकते हैं अच्छी तरीका से, ठीक है। उसके बाद यहाँ देख रहे हैं लिखा है चौथे नंबर पे शॉर्ट नेम, तो आपके Stc Pay में क्या नाम है, तो कोई भी लास्ट नेम या फर्स्ट नेम लिख सकते हैं। तो जैसे मैं लास्ट नाम लिख रहा हूँ अली, या आप चाहे तो पूरा नाम लिख सकते हैं। नाम लिखने के बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं प्रोसीड, उस पर क्लिक कर देंगे। उस पर क्लिक करते ही आपके फ़ोन पे एक बैंक की तरफ से एक ओटीपी आएगा। सिंपली वो ओटीपी यहाँ पे हम टाइप कर देंगे। ओटीपी टाइप करते ही आप देख रहे हैं एक कॉल भी आएगा आपके पास Stc Pay की तरफ से। यहाँ पे देखिए जैसा आप जैसे मेरे पे कॉल आया, मैं आपको कॉल भी सुना रहा हूँ।
National Bank. You have requested to add a Sadad bill via SNB Mobile. Please press 1 to proceed with adding the bill via SNB Mobile. To cancel, press 2.
देख लीजिए, जैसे आपका कॉल आएगा आप एक्टिवेट करना चाहते हैं तो वन दबा दें। वन दबाएंगे तो ऑटोमेटिक वो ऑटोमेटिक आपका ऐड हो जाएगा।
Your authentication was successful. Please proceed to the next step via SNB Mobile. Have a nice day.
उसके बाद कंफर्म कॉल कॉल पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ आप देख रहे हैं ऑटोमेटिक फिनिश हो गया। आप यहाँ पे देख रहे हैं फिनिश कर दें। उसके बाद आपके मोबाइल पे मैसेज भी आ जाएगा। तो यहाँ देख रहे हैं अभी हमने ऐड एक किए हैं, यहाँ पे लिखा है सराफत और ये नंबर कुछ देख रहे हैं, तो यही हमारा सद्दात नंबर है। अब हमें पैसा ऐड करना है ये थे, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं सराफत और मेरा सद्दात नंबर भी शो कर रहा है, तो हम उस पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ आप देख रहे हैं जीरो ज़ीरो, उस पर हम क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे सिंपली आपको कह रहा है अमाउंट टाइप इनपुट हेयर, तो आप कितना पैसा ऐड करना चाहते हैं यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे हम पैसा लिख देंगे। जैसे अभी हमें 200 रियाल ऐड करना, तो यहाँ पे हम 200 रियाल लिख देंगे। और यहाँ आप देख रहे हैं सेव चेंज, उस पर क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ देख रहे हैं नीचे प्रोसीड, उस पर क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद सिंपली आपके फ़ोन पे एक ओटीपी आएगा बैंक के तरफ से, वो ओटीपी सिंपली यहाँ पे लिख करके हम कंफर्म कर देंगे। ओटीपी डालने के बाद सिंपली आप यहाँ पे देख रहे हैं फिनिश, यहाँ पे ऊपर पे लिखा भी देख सकते हैं सक्सेसफुली, और उसके बाद हम फिनिश कर देंगे। फिनिश करते ही आपके देख रहे हैं Stc Pay की तरफ से मैसेज भी है, wallet top up we Sadad wallet. अब हम सिंपली बैक चले जाएंगे। अब हम चले जाएंगे Stc Pay पे। अब हम आपको दिखाते हैं Stc Pay में अपना बैलेंस। अब आप देख सकते हैं हमारे Stc Pay में पहले था इक्यावन रुपया, अब हो गया दो सौ इक्यावन रुपया। तो इस तरह से आप Stc Pay में पैसा ऐड कर सकते हैं। Thanks for watching. उम्मीद है कि आपने सीख लिया।